हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे class 7th की worksheet number 9, जो कि 16 Aug 2021 की WORKSHEET है और आज का सब्जेक्ट है English. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं वो है Three questions. चैप्टर का ने-, नेम है Three क्वेश्चन और ये किसने लिखा है चैप्टर? ये लिखा है लियो टॉल्स्टॉय ने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारी स्टोरी शुरू होती है यहाँ से। Complete the summary of the story using the hints given in the clouds. तो हमें इस पूरी स्टोरी की समरी दे रखी है और उस समरी में कुछ वर्ड्स मिसिंग है या कुछ, अ, फ्रेजेस मिसिंग है। हमें ऑप्शंस दे रखे हैं यहाँ पे, यहाँ पे इन क्लाउड्स में, और इनसे चूज़ करके हमें आंसर्स को फिल करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Once there was a king who believed that he would not fail if he knew what was. तो हमें फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट ब्लैंक में इन चारों में से कोई एक चीज़ फिल करनी है। तो यहाँ पे आएगी, देखो क्या कहा है कि एक बार एक राजा था जो ये सोचता था कि कोई भी इंसान फेल नहीं हो सकता अगर उसे पता हो कि सही समय पे क्या करना है। तो पहले में आ जाएगा ये वाला, right time for every action, if he knew what was the right time for every action. Who were the, तो सेकंड में आ जाएगा राइट पीपल। तो सेकंड में क्या आएगा, right people. Who were the right people to be with, वो कौन है सही लोग जिनके साथ आपको होना चाहिए। And what was the most important thing, तीसरे में क्या आ जाएगा ये वाला, most important thing to do. और अगर हमें ये पता चल जाए कि हमें क्या करना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट हमारे लिए क्या है। He proclaimed that he would give a great reward. Fourth में क्या आ जाएगा, ग्रेट रिवॉर्ड। उसने कहा कि वो बहुत सारा रिवॉर्ड देगा, प्राइजेस देगा to the person who can answer his three questions. और उसने कहा जो मेरे इन तीनों क्वेश्चंस के सही सही आंसर देगा तो उसको मैं बहुत सारे इनाम दूंगा। अब इसके बाद स्टोरी हमारी इधर जाती है। Many people came and all the answers given by them were different. तो पहले में आ जाएगा डिफरेंट कि बहुत सारे लोग आए और सभी ने अलग-अलग आंसर्स किए। The king was not at all satisfied. और किंग इससे खुश नहीं था क्योंकि हर कोई अलग-अलग आंसर दे रहा था। तो किंग को समझ ही नहीं आ रहा था कि सही आंसर क्या है। He went to a wise hermit seeking answers. तो वो एक हर्मिट के पास गया, मतलब एक सेंट के पास गया और उससे आंसर पूछा उसने। द हर्मिट, द हर्मिट वॉज, तो तीसरे में आ जाएगा digging the ground when the king reached there.
तो जब किंग हर्मिट के पास गया तब हर्मिट ज़मीन की खुदाई कर रहा था। खुदाई मतलब डिगिंग, तो थर्ड में आ जाएगा डिगिंग। अब इसके बाद स्टोरी जाती है यहाँ से कहाँ पे, इधर। तो इसमें हमें क्या करना है, देखिए, the hermit greeted the king and continued digging. तो जो हर्मिट था, जो सेंट था, उसने राजा को विश किया और अपना काम कंटिन्यू रखा। The king repeated his questions but the hermit did not answer. King ने हर्मिट के सामने अपने तीनों क्वेश्चंस को रिपीट किए पर हर्मिट ने उसका कोई आंसर नहीं दिया। The king help the hermit in, तो पहले में आ जाएगा किसमें हेल्प की, तो जो, अ, हर्मिट कर रहा था उसी काम में हेल्प करेगा, क्योंकि हर्मिट डिगिंग कर रहा था तो उसी में राजा ने इसकी हेल्प की, तो पहले में आ जाएगा digging. Then they saw a stranger, तब इन्होंने देखा कि एक अनजान आदमी आ रहा है, हु वॉज बैडली वाउंडेड, जो कि बहुत ज़्यादा घाव, जिसके बहुत सारे घाव लगे हुए थे, ठीक है। रनिंग टुवर्ड्स देम, जो कि इन दोनों की तरफ भागा चला आ रहा था। The king nursed him and blank his wounds, और उसने उसके वाउंड, तो किंग ने देखा कि एक घायल इंसान उसकी तरफ आ रहा है, तो किंग ने क्या किया, उसके वाउंड्स पे यानी उसके घाव पे बैंडेज लगा दिया, ठीक है। तो क्या हुआ, later the man told that he was the king's enemy. तो बाद में उस आदमी ने बताया जिसको घाव था बहुत सारा और किंग ने उसको बैंडेज लगाया, उसने बताया कि वो किंग का दुश्मन है, and wanted to kill him, और वो किंग को मारना चाहता था। As the king saved his life, अब क्योंकि राजा ने उसकी लाइफ को बचा लिया है, ही वांटेड टू बिकम हिज, तो थर्ड में आ जाएगा सर्वेंट। तो अब वो दुश्मन नहीं रहा, अब वो राजा का सर्वेंट बनना चाहता है, ठीक है। अब देखो इसके बाद कहानी जाती है यहाँ पे, और इनके जो ऑप्शंस हैं वो कहाँ दे रखे हैं, ये हैं, इनमें से हमें फिल करना है। The king repeated the questions to the, किसको रिपीट किए क्वेश्चन, अ, हर्मिट को रिपीट किए किंग ने क्वेश्चन, तो पहले में आ जाएगा hermit. Before leaving to this the hermit said that the king has already found his answers through his deeds. तो सेंट ने कहा कि आपको अपने क्वेश्चंस के आंसर मिल चुके हैं, वो भी आपको के खुद के कामों के द्वारा, यानी आपने जो काम किया है, डीड्स का मतलब होता है अपने काम या कार्य, तो जो आपने किया है उसी के द्वारा आपको आपके आ-, क्वेश्चन के आंसर मिल चुके हैं। He said that there is only one time that is important now. तो, अ, हर्मिट ने कहा कि एक ही इम्पॉर्टेंट टाइम है, वो है अभी का। The most important person is the one who, whom he is currently with. और सबसे इम्पॉर्टेंट इंसान कौन है? जो आपके साथ है, जिसके साथ आप हो।
And the most important thing to do is doing good. तो थर्ड में आ जाएगा doing good to that person. तो सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या है कि आप जिसके साथ हो या जो आपके साथ है उस इंसान के साथ आपको अच्छे से रहना है, उसके लिए अच्छा करना है। यही सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आपकी लाइफ में करने के लिए। तो ये थी हमारी स्टोरी जिसमें जो हमने, अ, मिसिंग वर्ड्स थे या फ्रेजेस थे उनको फिल किया। तो आई होप आपको ये स्टोरी अच्छे से समझ में आई होगी और ये WORKSHEET भी बहुत इंटरेस्टिंग लगी होगी। Thank you.